कि चीक है तो शुरू करते हूं आज हमारा यह लास्ट क्लास है और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं सेम्किल पेपर जामिय के साब से पैटर नमबर थी ठीक है फस सेकेंड हमने कर दिया था तो पहले जो कोश्चन है कि अगर कवर्ड डिस्टंस अफ 600 किलो मेटर एक रॉंस्टेंट इस्पीड पर आवर मुर मतल्म नॉर्मल पहले कोई स्पीड ती उसकी एक्स और टाइम मानले हमने ती आवर्स वो क्या गया रहा है कि अगर इस्पीड बढ़ा दे हम 50 किलो मेटर इंट यानि एक्स प्लस 50 हो जाए तो टाइम कितना लगेंगा टू आवर्स लेस ती माइनस और डिस्टंस अभी भी क्या रहा है गा सेम यानि हम लिख सकते हैं 600 इस इगल टू एक्स प्लस 50 इंटू टी माइनस और पहले क्या था दी इस इगल टू एक्स टी यानि एक्स टी की वैडिव क्या थी 600 यह हमें एक चीज़ गिविन थी और अब सेकंड यह एक्वेशन है इस से हमें एक निकालना क्या है स्पीड यानि एक्स निकालना है क्या करेंगा मल्टिप्लाइ कर दो सीदे यह ज़िए एक्स टी प्लस 50 टी माइनस 2 एक्स माइनस एक्स टी की वैल्यू 600 एक एंसल जो गया 50 टी माइनस 2 एक्स इस इकल टू अब देखो निकालना क्या स्पीड यानि जो हमने माना है एक्स क्या करेंगा वासिफ क्या कर सकते हैं आगे सरी यहां से टी के सरी उपर से टी की वैल्यू जेलेंगे सरी जहां से फश्ट एक्स टी इस एक्स टी को लिख लेंगे एक्स के टर्म में तो इस एक्वेशन में हो जाएगा 25 600 अपॉन एक्स माइनस एक्स इस एक्स एक्स के लिए इसलिए रखा हमने क्योंकि एक्स चाहिए हमें तो हमने टी एलिमिनेट कर दिया पर टी हटा दिया तो यहां टी से सब्टिट्यूट कर दिये वैदी ठीक यह कोड्रीटिक एक्स बन जाएगी एक्स तो प्वाड्रीटिक कुश्टिक परें या पिर यहां आप्शन से पुट करके देख ले यहां 100 सिंपल लग रहा तो पहले 100 रखके देखें एक्स इगल टो हंड्रेट को क्या हो जाएगा यह सिक्स 25 सिग्जा 150 माइनस अंड्रेट से आगया अंसर यानि स्पीट कितनी है उसके कि कभी भी इस तरीके की कुश्टिक बन जाए तो क्वाड्रेटिक में सौर्फ करने की चकर में मत पढ़ना ऑप्शन से वैल्यू पुट करके देख लेना इस सबसे इजी हो से हम रखके देखेंगे या ऑप्शन नमबर फॉर से हमने रखके देखा तो हमने आंसर मिली किलि कि क् topics two को इस तो हम से और ऊल्फ घूडरा खां पडानों ऑफ़ देखेंगे रखकेंगा फिस्याटि कॉद्सीं तग़्छिसा मिली वेना ऐस इस आँजा कॉटिक देखेंगे कॉडगे कॉच्छण सामंगि चौनर क्या यूस कर सकते हैं? तो सम हो जाएगा here, sin alpha plus cos alpha is equal to minus b upon minus b upon product sin alpha into cos alpha is equal to p upon i.e. sin alpha cos alpha is this side PQR है answer PQR के term में है यानि हमें जो sin alpha cos alpha इंको हटाना है ऐसे हटा सकते हैं? अगर मैं इस पूरे का square कर दूँ इस वाले का, sum वाले का तो क्या मिलेगा मुझे? squiring both sides क्या आजाएगा sin square alpha plus cos square alpha sin square alpha plus cos square alpha sin square alpha plus cos square alpha हो जाएगा 1 plus 2 sin alpha cos alpha is equal to q square upon e square आजाएगा आजाएगा यह square करके अब sin alpha cos alpha की value देखो r upon p के term में दे रखी है तो यह बजाएगा मेरे हिसाब से तो आना चाहिए आजाए e square plus 2r e square minus q square plus 2rp is equal to 0 option number c c c i option c roots का हमने values लेकी sin alpha cos alpha root d t इनका sum होगा minus q upon p this equation के जब से sin alpha into cos alpha होगा r upon p r upon p sin square plus cos square alpha होगा 1 plus 2ab 2 sin alpha cos alpha होगा 2 sin alpha cos alpha की value यह है यह हमने रखी simplify किया तो यह आ जाने चाहिए option number c e next portion portion पर आते है option number 3 points a a coordinate a a b minus a comma a c minus root 3 a comma form the vertices of form the vertices of यानि अगर मैं इसके triangle बनाऊ a b c तो कैसे triangle बनेगा इसके लीन right angle triangle या फिर isocellus right angle triangle या फिर equilateral triangle यह बताना है यह बताना है यह बताना है इससर डिस्टेंस फॉर्मलस निकाल रख सकते है असर ए बी का डिस्टेंस निकालेंगे और फिर a-c-ka b-c-ka फिर उसमें देखेंगे अगर तीनों साइड डिफिंट आइं तो स्कैलन हो जाएगा और अगर गुड़ बेरी गुड़ यही करेंगे तीनों का डिस्टेंस फॉर्मूला से हम साइड का निकालेंगे तो a-b-b-c-c-c-a और फिर तीनों साइड के कुछ भी डिफिंटेश्ट के क्या है ठीके तो तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगाते है यह सॉ तो जब a-b होगा तो a-b-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c a-b-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c-c माइनस है कि रूट है थी रूट थ्री ए रही शर्थ पूरे पर रूट लगा होने कर तो यह हो जाएगा इंडर रूट में एस्प्वाइर में एस्वाइर चार जर्थ 6 सब्सक्राइब नहीं आ रहा हमारा इस अभी हम नहीं चोड़ देते हैं इसको अभी हम ऐसी छोड़ देते हैं सब्सक्राइब निकान लेकिन यह फिर से हुई यह जाएगा है प्लस रूट थ्री एक स्क्वाइर और ए माइनस रूट एस्वाइर इसे हम सिंप्लिफाई करें अब यह देखो सॉल मत करें सिर्फ सी ए और बीजी को कंपेर करके देखो कि सेम टर्म आ रहे हैं यह कुछ अलग है अब अब आए और अब कर लिए तो यह माइनस रूट थी था यहाँ पर फ्लस को फ्रूट थी ए यहाँ यह डिफ्रेंट है और यह टू ए यानि यह तीन हो सब क्या रहे है इस अब अब इस का अब न इस मेंग होजया है और और कि नेक्स्ट पर आते हैं कि इस का पॉइंट पी के कॉडिनेट हमें दे रहा है एंद दोनों के कॉडिनेट दे रहा है यानि पी है माइनस फाइफ परमत करी माइनस फाइप परमा एंद आम यान पोडिनेट कि अ मुझा खाटिनेट है ॉडय कोडिनेट दे रहा है तो यह क्या कह रहा है कि सम और एक्स कोर्डिनेट को है । यह क्या कह रहा खाटिनेट अड वाइ लिग बिलमत करीजो य। यानि इसका X coordinate मालो X1 है यह Y1 है यह Y2 है सुम of X coordinate यानि X1 plus X2 is equal to Y coordinate Y1 plus Y2 9 का मितलब यह हुआ sum of f से साथ and coordinates इसका मतलब x-coordinate and y-coordinate तो इन दोनों का sum equal है, तो m की value क्या होगी simple रख दो 5 plus minus 5 is equal to 3 plus m value क्या सकती है minus minus 5 X to change the term minus 1 minus or 2 equals to time to time to time to time to time option option B minus 13 M is equal to minus 13 possible value जा सकती M की minus 13 option number P next polynomial एई ये देख फूर्थ डिग्री आज में 6 एक्ष्ट is divided by another polynomial the remainder is this AX plus B then A और B की कौनसी वेल्यू प्रू है 6 X 4 plus 8 X Q plus 13 X square plus 21 X plus 7 इसको हम divide कर रहे हैं 3 X square plus 4 X plus 1 हम remainder निकाल लेंगे जो remainder आएगा उसे AX plus B से compare कर देंगे इस तरही वसे में टाइम लाई आगा लेकिन इसमें और कोई method नहीं है इसे निकाल लेगा तो देखो जल्दी हो जागा simple दिया कोई fraction ये decimal ये उसमें नहीं है तो 3 X square नहीं हो गिया ये हो गिया प्लस 8 X cube प्लस 2 X square तो देखो इसमें दूनों टर्म एक साथ eliminate हो गए 15 X square plus 21 X plus 7 15 बनाने के लिए 5 से करेंगे और X से करेंगे चाहिए तो single 5 यानि 15 X square plus minus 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 ये गया X plus 2 यह आरहे रिमिंड़ X plus 2 अब देखो question में ये था है कि remainder will be comes to be A X plus यानि आप अगर हम coefficient compare करें तो A की value हो जाएगी 1 और B की value हो जाएगी 2 तो 1 लिख सकते हैं 1 and 2 X तो ये A की value है और ये B की value प्लस देख लेते हैं कौन सा सही आ रहा है A is equal to 1 Find minimum value of quadratic expression 4 X square minus 3 X plus 4 प्लस 4 की value पूची है तो हम पहले देखें कि अफेक्टराइज कर सकते हैं इसे नहीं कर सकते हैं तो तो क्या बोला समझ में या या से तो एक फारूला होता नहीं तो इसे देखा चाह रहे है कैसी roots है B square मतलब 9 4 AC यह क्या रहा है Less than 0 यह रूट्स करके तो possible नहीं है सो निगाफना कुछ और सोचते है सरे इसमें negative value सर नहीं की है option option 1 negative 3 positive 2 यह हम इसमें negative यह रहूँ यह यह प्रेगे इसमें तो इसमें तो सोचो दिमाग लगाओ प्रेगे 4 AC 6 तो एक फार्मूला होता है आख एक एक फार्मूला होता है एसे बोलते हैं डिस्टार गजाराइगी एक जिन्सेंग गली मैंने यही चीज़ करें निखाली, यही लिक थी यहस्य जिडर आए, इस वे और भी प्लिश ओद हिरों नुबर आएका या निख मैंने यही चीज़ को पहले निखाली है, यही लिख देन सेरो आरा है अगर कोई क्वाद्रेटिक एक्विशन इस फॉर्म में गिविन है तो य इस एकल टू एक्स स्क्वाइर प्लस बीएक्स प्लस सी एक तो यह हुट दी के लिए हम मिनिमम मैडियू दो एक तो यह ओधा है कि a चुट ग्रेटर दें 20 इस के ili मैं देखो फ्लस फ़िम्हमuration देख जी यह मीनिमब विल्यू पाइल है जिकल टू होती है सी!!! माइनस बीग्स क्वार अपॉन हो इसका पूरा प्रोसेस है लेकिन तुम यह याद रख सकते हो कि यह वैल्यू हो जाती है इसमें एकी वैल्यू है फोर बी की वैल्यू है माइनस थरी और सी की वैल्यू है इसमें रख तो 4 माइनस 25 हो जाएगा 9 अपन 4A हो जाएगा 60 इस इस 64 माइनस 9 55 अपन इस वा अगर इसमें हमें मैक्सिमम बैल्यू भूचने लगे तो नहीं जब यह पॉजिटिव होगा तो मिनिमम पूच रहा और जब माइनस होगा तो मैक्सिमम फूच रहाएगा इसमें से चलते हैं अच्छा अच्छा इसमी आगे चलते हम 7 आईसोसेले स्ट्रेंगिल 10 बेस और 13 इंचिस जाइड इस बार सेंटीमेटर की जागा इंचिस होगारा हमें दे रखा है इसमें से बेस की क्या वैल्यू हो सकती की एडिया सेम रहे इसमें से कौन सी पॉसिबिल है ट्राइंगिल के ऐसा रखना हमें आईसोसेले से हम पहले क्या करेंगे एरिया निकाल दो अगर मैं इसका पर्पेंडिकुलर निकाल दो तो मैं एरिया निकूंगा आप बेस इंटू हाइट तो यह एच निकालना है एच कैसे आएगा यह पूरे टैन है तो यह कितना हो जागा फाइफ यह फाइफ है तो हाइट कितनी हो जाएगी तो यह पूरस नंबर याद रख लो कि यह फाइफ से यह थर्टीन है तो यह कितना होगा तो जागा तो जागा ट्वेल्थ यह पूर यह वाला यह थिए तो यह नि तो यह अगर थरी फोर है तो यह कितना होगा फाइफ तो यह कितना होगा यह नंबर फिक्स होते हैं अगर 8 और 10 पता तो तुम्हें कैल्कुलेशन की जरूर अधी तुम्हें पता होने जी कि 3rd side क्या होगी 6 ही होगी तो अगर 35 दे रहा हैं तो यह side कितनी होगी 12 169 आएगा उसमें 25 माइनस करोगे 144 144 का रूट लोगे 12 एक तो एरिया कितना होगी है इसका हाफ बेस इंटू हाइट एक यह कितना होगी है 60 60 स्क्वार इंचेज ठीक है अब हमें इसमें से देखना है कि बेस को अगर हम रहे हैं यानि 60 is equal to 1 by 2 into base into height यह होगी 120 is equal to base into यानि बेस की multiply और height की multiply कितनी आनी चाहिए 120 अब देखा अगर हम इसमें से option अचल एलू 18 ले लूँ बेस ठीक है तो h की value कितनी आ जाएगी अचल पूंटी अपूंटी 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 यह देखो fraction में आगिया अगर 19 लूँ तब भी दिख रहे तो डिवीजिबल है नहीं 24 ले अगर बेस तो h कितना रहे तो 5 यहां में proper value मिल रही है तो देखो अगर यह मैंने लिया 24 यह height कितनी हो गई 5 यह कितना होगी है 12 यह कितना आजाएगा 13 यह कौन साइस त्रेंगिल पॉसिबल है जिसमें की यह दोनों 13 रहेंगे यह जाएगा इसमें पॉसिबल फारी पॉसिबल को रिपीट कर दीजेगा यह अगर देखो यह आइसो सेलस्ट्राइंगे लिए यह आइसो साइट्स अगर्ण आइसाइग्ण पर निए तरहर पेस दिया है तान् इसका एक और दूसरे ट्राइंगल लें जिसकी बेस अलग हो लेकिन ट्राइंगल का एरिया क्या रहा है? सेम तो मैंने का चलो मालो यह रेट से शोगिया यह ट्राइंगल है इसका एरिया कितना होने चाहिए? सिक्स्टी स्क्वाइर इंचिस जो हमने निकाला है लेकिन बेस इन में से कोई सी भी एक हो सकती है आप्शन देखे हमने चारो वह लिख लिए खीक है तो मैंने पहले 18 लेके शुरू किया यहां मैंने जो 18 लिखा है यह मेरा फस्ट आप्शन था मैंने बेस मान ली 18 यह वालो तो एज कितना आया 20 बाई 3 तो यह पिर प्रॉपर इंटीजन नहीं बनेंगे तो यानि यह वाले ट्राइंगिल नहीं हो सकता है 19 करता तब यहीं केस होता हुआ तो अब तीसरा ओप्शन लिए 24 तो जब 24 लिया तो हाइट इतनी आ गई 5 जब हाइट 5 तो यहां देखो मैंने रखके देखा 5 और इसे यह इसका आधा हो जागे जैसे यहां 5 हो गया तो यह 12 तो अभी भी देखो साइट कितनी आ गई 13 इसो सेलस बन गया और एरिया भी कित हो गया सेव 60 जैनि ऐसे दो आइसो सेलस ट्रेंगिल पॉसिबल हैं जिसकी साइट 13 हो एक बेस टैन और एक 24 हो तब भी एरिया क्या होगा सेव जब नेक्स पे आते हैं साइन अलफा प्लस साइन वीटा प्लस साइन गामा इस इकल टू थी देन वैल्यू ओफ इस जबी बताओ देखने में यह मुश्कल लग रहा लेकिन बहुत संपल पुशन है यह स्थी यह थी तब भी पॉसिबल है जब यह भी वन हो यह भी वन हो यह भी वन हो यह भी विए सब्सक्राइब कर देखो साइन और कॉस हमने डिसक्स किया था साइन थी टा की मैक्सिमुम मेल्यू होती वन वाइन थीक तो इसके अलावा अगर मैं ऐसे बनाता माल दो मैं इसे कहता साइन अलफा टू है यह 0.5 है यह 0.5 है यह 0.5 है तब भी 3 हो जाता सम लेकिन मैं निलिख सकता की 2 नहीं लिख सकता मैं साइन अलफा को तो जो कंडिशन हो सकती है कि सिर्फ यही वनेगी यह तो इनका क्यूब भी क्या और जब यह 3 हो वन है तो इनका क्यूब भी क्या हो जागा 1Q प्लस 1Q is ख इस इकल टू तो यह जालो नेक्स पूसिशन a प्लस बस बस 10 A 10 B की मल्टिप्लाई ये कितना हो जागा 10 A 10 B की मल्टिप्लाई A plus B 90 यानि ये क्या है अपस में कॉम्प्लिमेंटरी तो ये इसे मैं लिख सकता हूं क्या 4 A देखो B की जगह में क्या लिख सकता हूं 90 minus A और जब मैं इसे लिखूंगा 10 A तो ऐसी राव 10 90 minus A 10 90 minus A क्या बन जाएगा 4 10 90 minus theta is 4 तो इन दोनों की multiply क्या हो जाएगी 1 यानि ये चीज तो हो गई 1 अब 10 A कॉर्ट B 10 A कॉर्ट B तो इसमें भी मैं B की जगह 90 minus A रख देता हूं तो ये क्या बज़ जागा 10 10 fix 10 दे उसे आए ठें इजो मैं 10 you have 10, SQ यानि एक पॉसे मिलिटी ये दे रर चलो और S解NNUS 1 भी यह साइने अपॉन पॉस भी सेक को वन अपॉन कॉस अब वही फिर से बी को मैं 90 माइनस ही रखूंगा यह क्यों जागा साइने साइने अपॉन साइने यान यह भी क्या होगी या बन मीचे जो ऐसी यह साइन स्क्वाइर भी यह बचा वन क्लस अपॉन वन तो रहने दो माइनस वन यह सब कैंसिल होगा यानि सिर्फ यह जो डर्म है यह बच रहा है यह जो वैल्यू बच रही है देगो इसको कई तरीखे से लिख सकता हूं मैं इसे मैंने एक लिखा इसे इसी गंडू क्या है टैन स्क्वाइर आंसर में मुझे टैन स्क्वाइर नहीं दिख रहा है तो यानि इसको कॉट भी इंटो कॉट यानि कॉट स्क्वाइर और। यानि कोट स्क्वाइर प्रीं कि उप्शन नमबर है ठीक है यास स्चिंपिल था उस पर कॉंप्लिमेंटरी पर लेकिन भुमाकर दिया था बहुत्त सारे वैलीउस वड़ दीदी इस अगे चलो नेक्स चलते हैं अगे स्टीटा माइनस एक थीटा सब्सटेटा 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 सब्सक्राइब पर अजिए वह फाइल थी उसमें आपके सब्सक्राइब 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 सेख हो गया 1 upon cos theta minus cos theta 10 theta क्या हो गया sin theta upon cos theta plus cos theta upon sin LCN लेके multiply करतो तो यह हो जागा sin theta cos theta sin theta यह हो जागा 1 minus sin square theta को बना कौन कौना sin square theta plus कुछ कह रहा है सान्या बेसिकि यहापर जो 10 theta दे रखा है इसको यहापर हम बना कौट theta भी तो लेकिन लेकिन हम sin और पॉस में convert कर रहा है simplification के लिए दे रखा है अब देखो यह थीच है तो यह हो गया cos square यह हो गया sin square theta यह हो गया 1 यह भी नीचे sin square theta और cos square यह सिरो के गया गया या अगर तुम्हें relation और उस वहत कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो अगर इस type equation है, is equal to, तो यह जो भी value होगी, वो theta की every value लिए true होगी, theta की हर value लिए true होगी, तो तुम क्या कर सकते हो, theta is equal to, कोई भी value रखके, 30 degree मान लो रखके इसमें रख दो जो भी answer आएगा वो सही होगा clear है ऐसे भी कर सकते हैं next दिया है height and distance two ships are sailing on sea or either side angle of depression as observed from how this is if the distance between the ship is find the height of the lighthouse two ships are sailing on either side of the lighthouse यह बीच में लाइठ हाउस है एक शीप इस तरफ है और एक शीप दूसरी तरफ है angle of depression जो जादा करीब है उसका एंगल जादा होगा यानि 60 degree और जो शीप थोड़ा दूर है उसका angle of depression कम होगा distance between the ship यानि इन दोनों points के बीच में distance दे रखिया में 100 root 3 plus 1 divide by 2 इसके height मान लेंगे h यह 45 degree है तो यह और यह आपस में सेम होने चाहिए यह यह भी कितना हो जाएगा h अब इसमें लगाएंगे 1060 degree is equal to h upon यह distance हो जाएगा यह पूरा 100 root 3 plus 1 divide by root 3 minus h यहां से यहां तक h आगिया तो यह minus होगे इसमें 1060 की value होती ही root 3 यह तर जाएगा multiply तो यह हो जाएगा 100 into root 3 plus 1 minus h root 3 is equal to h यह side गया तो root 3 plus 1 से root 3 plus 1 cancel हो जाएगा h is equal to h option number c तो थोड़ा calculation भी थेस करनी होगी next चलते हैं यह तो बहुत छोटी figure है दीख भी नीरा अगे चलते हैं alpha, beta are the zeros of the quadratic polynomial then कौनसी relation true है यह all of these यह थोड़ा ध्यान रखना है all of these भी रखता है quadratic equation 4x square minus 5x minus 1 alpha and beta 0 यानी alpha plus beta हो गया b upon a 5 upon 4 alpha, beta हो गया c upon a यानी minus 1 upon ठीक अब पहला option देखे क्या करेंगे इसमें alpha, beta common यह क्या बचा alpha square plus beta square दोनों values हमारे पास है minus 1 upon 4 into 5 upon 4 यानी minus 5 upon 16 option a तो सही है clear अब देखो एक अगर true हो गया तो अगर मैं इन दोनों में से कोई भी एक check करके देख सकता हूं B को या C को दोनों में से अगर एक भी true है तो all of these हो जाएगा वनना option a होगा अब कौन सा जादे easy लग रहा है B या C C देखो C क्या है 1 upon alpha plus 1 upon beta LCM लेंगे तो यह हो जागा alpha beta और उपर हो जागा alpha plus beta दोनों की values है मेरे पास 5 upon 4 divided by तो यह हो जागा minus 5 यानि यह भी सही आगा A और C दो सही है तो all of these option सही होगा अगर इसे निकालना होता alpha square plus beta square को तु क्या करते है हम इसे लिखते alpha plus beta का whole square minus 12 beta इस तरीके से करते है तो यह थोड़ा square और यह सब टर्मा रहा थे इसमीं मैंने C देख लिया दोनों सही है याली all of these is correct हा चलो next among 20 natural numbers probability of getting an odd number तो यह तो simple है बिलकुल क्या होगा 20 natural number कौन से होते है 1,2,3,4 इस तरीके से 20 तो देख जितने even होते हैं उतने odd number होते है दोनों की बराबर ही होती ही probability quantity या निका रहा हूए बैक कंटेंस 3 red ball, 5 black ball and 4 white ball 3 red, 5 black और 4 white है क्या कहरा है हूँ a ball is drawn at random find the probability of drawing not a black ball not a black ball not a black ball not a black ball या तो red निकाल लो या फिर white निकाल लो black नहीं होनी चाहिए तो 3 red है 4 white है या टोटल कितनी होगा है 7 7 upon 9 by 7 by 7 by आगे क्या गया है following observation has been arranged in sending order यह order में लगे में है पहले से मैं order में नहीं करना वनना हमेशा ध्यान लगना है जब भी median पूचे जाएगी तो order में करना जरूरी है चाहे assessing करो यानि छोटे से बड़े की तरफ या फिर लेकिन order में जरूर करना तभी median निकलेगी इस 63 median दे रखी है 63 value of x पूचिया median के लिए दर होगे चारी दर होगे अंद आपका लगाते n by 2 observation plus n by 2 plus 1 observation इनको दिवाइट करते 2 सब n 10 है तो 5th प्लस 6th observation 5th or 6th x plus x plus 2 divide by median 2x plus 2 24 x is equal to 60 option number B next ascending order of the thirds this one this one this one inka sending order yes what does it mean? hmm what does it mean? ascending order what does it mean? the first one here what does it mean? what does it mean? the fraction the parts okay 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 ठीक ये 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 एक्च्वन में इस तरीके से है thirds ये cubic root है 2-T ये 6th root है 3 ये 9th root है 4-T तो thirds को जब भी हमें same करना होता है या तो base same कर दो या power same कर दो कोई एक चीज से होगी होती है तो यहां देखो 3-6-9 दिख रहा है इसे हम लिख सकते है 2 raise to the power 1 upon इसे लिखेंगे 3 raise to the power 1 upon 6 इसे लिखेंगे 4 raise to the power 1 upon 9 तो अगर हम base देखने same करके 2, 3, 4 इनका हमें लेना पड़ेगा LCM least one multiple यह हो जाएगा 12 6 पे तो यह नहीं होता है 12 यह होगा 3, 6, 9 3, 6, 9 का क्या होगा LCM 18 18 18 अगर मैं power बनाता हूँ तो मैं इसे लिखेंगे 2 raise to the power 1 upon 3 को हो जाएगा 6 upon 18 यह हो जाएगा 3 raise to the power 3 upon 18 4 raise to the power 2 upon 18 ठीक सबका base सेम हो गए 18 2 raise to the power 6 कितना हो गया पर अगर इनका सर वह power ना बनाता है सर इनका base लेते तब सर कैसा होता Base में थोड़ी problem यह हो थी कि power जो थी न उससे multiply करके base change होता तो power ही वहतर रहेगा हाँ पावर ही जादर सर इनका तो 2 raise to the power 6 मतब 2, 4, 8, 16, 32, 64 यह हो गया 64 raise to the power 1 upon 18 33 is a 9 33 is a 27 की power 1 upon 18 और यह हो गया 16 की power 1 upon 18 तो सबसे छोटा कौन सा इसमे तो सबसे चोटा है यह सबसे चोटा है यह सबसे पहले आएगा फिर यह यह यानी option number नेक्स्ट है find a sum of first 20 term of the AP तो simple है sum of AP का formula लगाना है 20 term यानी N 20 दे रहा है 20 by 1 2 A 2 A हो जागा 10 plus N minus 1 into D D कितना हो जाएगा 8 minus 5 यानी 3 हम solve कर लेंगे जो answer आएगा correct हो जाएगा चलो next आगे चलते हैं जो question और है 8 term of an AP is this and 14 term is this यानी हमेर यह आए A 8 है 17 और A 14 है 29 D पूछा है common difference तो A 18 को में लिख सकता हूँ A plus 7D is equal to 17 ठीक है एनरस यह का formula A plus N minus 1 into D और यह हो जागा A plus 13D is equal to 29 a simple minus कर दो A चला गया यह कितना बजी है 13 minus 7 यानी 60 is equal to 29 minus 17 12 D is equal to 4 this one last a chess board contains 64 equal squares chess का board है खीक है उसमें square कितने बनना है इस तरीकर सम बना रहा है तो 64 area of each square is this 6.25 a border around the board is 2 cm wide यहां एक border बनावा है board के बहार 2 cm width इसकी जो यह width है वो कितनी है 2 cm तो वो कहरा length निकाली chess board की कि यह length कितनी होगी 2 cm तो simple square का area 6.25 है इसकी side को मान लेते है small a small a square is 6.25 तो यह कितना हो जाएगा 2.5 2.5 2.5 का square होगी 2.5 का square होगी यह this one अब इसमें एक line में कितने square होंगे chess board में 8 8 64 होते है न तो 8 by 8 होता है यह एक line में art ऐसे square होते है और ऐसे row में भी 8 होते है और column में भी 8 होते है तो यह कितने square होगा है 8 तो total length कितनी होगा 8 a plus 2 plus 2 तो कि width दो तरफ होगी इदर भी 2 cm एड़ होगा और इस एड़ होगा यह हो जाएक total यानी 8 into 2.5 पहले इनकी multiply करो plus उसमें 4 करो 8 into 2.5 20 plus 4 24 option number इस एड़ी इस एड़ी इस एड़ी इस एड़ी तो फिर हमारी class खतम होती है मैट्स की बागे आपी जो चल रही हो चलती रहेंगी मैं